रूस के राष्ट्रपति vladimir putin ने कहा कि अमेरिका के सात सौ पचपन राजनयिकों को रूस से हटना होगा और चेतावनी दी कि हो सकता है कि वाशिंगटन के साथ लंबे समय तक संबंधों में सुधार नहीं हो। अमेरिका की तरफ से कड़े प्रतिबंध लागू किए जाने के बाद रूस ने यह कदम उठाया है। रूस के विदेश मंत्रालय ने पहले मांग की थी कि वाशिंगटन रूस में सितंबर तक राजनयिकों की संख्या कम कर चार सौ पचपन तक करे। इतने ही रूसी राजनयिक अमेरिका में हैं। Putin ने Russia चौबीस टेलीविजन को दिए साक्षात्कार में कहा कि अमेरिका के दूतावास और महावाणिज्य दूतावासों में एक हज़ार से ज्यादा लोग काम कर रहे थे और अब भी काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा, सात सौ पचपन लोगों को रूस में अपना काम बंद करना होगा। Putin ने कहा कि वाशिंगटन के साथ रूस के संबंधों में जल्द कोई बदलाव की उम्मीद नहीं है। उन्होंने कहा, हमने काफी इंतजार किया, हमें उम्मीद थी कि स्थिति बेहतर होगी। उन्होंने कहा, लेकिन लगता है कि अगर स्थिति बदलती भी है तो यह जल्द नहीं बदलेगी। अमेरिकी सीनेट ने गुरुवार को एक विधेयक को मंजूरी दी जिसमें दो हज़ार सोलह के अमेरिकी राष्ट्रपति चुनावों में रूस के कथित तौर पर संलिप्त रहने और दो हज़ार चौदह में क्रीमिया पर कब्जे के लिए प्रतिबंध कड़े करने की बात है। प्रतिबंध वाले विधेयक में ईरान और उत्तर कोरिया भी निशाने पर हैं।